हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो ये हमारा trigonometry का सेकंड पार्ट है और फर्स्ट पार्ट में हमने इंट्रोडक्शन बनाया था और सेकंड पार्ट में हम लेके आए हैं क्वेश्चन। इसमें अब बारी बारी से trigonometry का भी एक तरफ पार्ट बनाते जाएंगे, part one, part two, part three. Part one में इंट्रोडक्शन है, उसके बाद सारा क्वेश्चन आएगा, पार्ट टू में भी क्वेश्चन, पार्ट थ्री में भी क्वेश्चन, अब जब तक ये पार्ट चले, जितना पार्ट चले। इसलिए सबसे पहले जितने भी हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उन लोग को दिल से धन्यवाद बोलते हैं, क्योंकि इतना अच्छा व्यूज़ दे रहे हैं, मेरे हर वीडियो को इतना प्यार दे रहे हैं, मतलब सौ तो व्यूज़ दे ही दे रहे हैं, बहुत अच्छी बात है। आप मुझे हमें support कर रहे हैं, मैं आपके साथ हूं और हमेशा मैं वीडियो लेके आऊँगा। तो हमारा ये जो क्वेश्चन है, आ, ये फर्स्ट क्वेश्चन जरा एक बार पढ़ लेते हैं, थोड़ा स्क्रीन पे भी आ जाएगा, और हालांकि मैंने लिख दिया है लेकिन स्क्रीन पे आ जाएगा एकदम बोर्ड बुक का। In triangle ABC, right angle at B, right angle at B, AB is equal to 24 centimeter, AB is equal to 24 centimeter and BC is equal to 7 centimeter. Determine sin A cos A. बात को समझिए। एक तो सबसे पहले आप ट्राइंगल बनाइए। सबसे पहले आप लोगों का काम क्या होगा कि ट्राइंगल एक बना लेने के लिए ट्राइंगल बना लीजिए। In triangle ABC right angle at B, मतलब बी पर, यहां पे बी पर राइट एंगल है, राइट एंगल मतलब 90 degree. In triangle ABC right angle at B, B यहां आपने लिख दिया। आप सोचो बी जब आपने यहां पे लिख दिया तो मान लेते हैं कि हम ए यहां दे दिए और बी ए बी सी कर दिया। ये मैं ए अगर डायरेक्ट यहां लिखता ना तो आपके लिए बहुत आसान होता, लेकिन आसान से मतलब नहीं है, कॉन्सेप्ट को समझने से मतलब है। आसान तो मैं ये केवल ए यहां लिख देता तो आपके लिए क्वेश्चन चुटकी भर के लिए हो जाता, लेकिन नहीं, समझिए पहले। समझना ये है, बोलता है कि A B is equal to twenty four centimetre, तो ए बी ये तो हमारा है, यहां पे हमने लिख दिया twenty four centimetre, and B C is equal to seven centimetre, B C हमारा ये है सेवन सेंटीमीटर भी हमने लिख दिया। ये देखो हाइपोटेनस नहीं गिवन है, मतलब दिया नहीं है। इस हाइपोटेनस को आपको फाइंड करना है। किस कैसे फाइंड करोगे? By Pythagoras principle. By by Pythagoras principle आप बाय पाइथागोरस प्रिंसिपल या थ्योरम कहो, उसके जरिए आप एच निकाल लोगे। एच कैसे निकालोगे? आप पाइथागोरस प्रिंसिपल ये जानते हो, हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। कहने का मतलब पाइथागोरस जो थ्योरम होता है वो कहता है कि जो सबसे बड़ा जो साइड है ना उसका स्क्वायर दोनों छोटे साइड के स्क्वायर के सम के बराबर होता है। भाई परपेंडिकुलर तो हाइपोटेनस से छोटा ही है, बेस हाइपोटेनस से छोटा ही है, इस दोनों के स्क्वायर का सम जो होता है वो हाइपोटेनस के स्क्वायर के सम के, हाइपोटेनस के स्क्वायर के बराबर होता है। तो आप लिखो यहाँ पे 24 का स्क्वायर प्लस 7 का स्क्वायर। यहां देखो बात को समझना है, एच के ऊपर स्क्वायर है, जब हम स्क्वायर को हटाएंगे तो उधर क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। 24 का स्क्वायर आप करो तो जरा 24 को 24 से मल्टीप्लाई कर लो, फोर फोर जा सिक्सटीन वन, फोर टू जा एट और वन नाइन, टू फोर जा एट एंड टू टू जा four, six nine eight seven and four, चार सौ छिहत्तर प्लस सेवन का स्क्वायर करो, सात सत्ते उनचास, हम्म, चार सौ छिहत्तर और उनचास को जरा जोड़ो, नौ छः पंद्रह पाँच हाथ में लगा एक, मतलब नाइन और सिक्स फिफ्टीन का five carry one, seven and one eight and eight and four कितना होगा, twelve, two carry one, four one five, पाँच सौ पच्चीस। राइट कर लीजिए। सॉरी सॉरी, एक हम लोग कैलकुलेशन में मिस्टेक कर दिए हैं। कैलकुलेशन में क्या मिस्टेक हुआ है मैं अभी बता दे रहा हूँ, समझिएगा जरा। फोर फोर सिक्सटीन, सिक्स कैरी वन, फोर टू जा एट एंड वन नाइन, नाइन हमने लिख दिया, टू फोर जा एट, एट हो गया एंड टू टू जा फोर और टू टू जा फोर हमने लिख दिया। अब ऐड कर रहे हैं, सिक्स का सिक्स एंड नाइन और एट होता है सेवनटीन, सेवनटीन का हो गया सेवन कैरी वन, फोर और वन फाइव, यही तो मिस्टेक हुआ फाइव, यानी यहाँ पे हमारा होगा फाइव सेवन सिक्स। अच्छा अब फाइव सेवन सिक्स में फोर्टी नाइन को ये प्लस कर दीजिए, कितना हो जाएगा, फाइव सेवन सिक्स को, अ, फोर्टी नाइन प्लस कर देंगे हम, nine six fifteen five carry one, seven and one eight, eight four twelve, two carry one, five one six, six hundred twenty five. बहुत अच्छा, ये सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव आया और ये एच का स्क्वायर जब हम हटाएंगे तो क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा। यानी कि ये हाइपोटेनस का जो स्क्वायर आया, मतलब हाइपोटेनस का जो आया स्क्वायर रूट में आया 625। अब 625 का मतलब 625 का स्क्वायर रूट आप निकाल के बताओ कितना होगा, 625 का स्क्वायर रूट आप मुझे जल्दी बता दो।
अरे ट्वेंटी फाइव होगा, अरे महाराज आप बड़ी समझदार है। ये लीजिए ट्वेंटी फाइव हमने लिख दिया। इतना पहले ये राइट कर लीजिए, उसके बाद चुटकी में हम लोग क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। ये देखिए आप लोगों ने ये सॉल्व कर लिया पाइथागोरस प्रिंसिपल के जरिए, आप हाइपोटेनस निकाल चुके हैं। अब आपको ये मान निकालना है, मतलब ये sine A into cos A जो है, साइन ए और कॉस ए का जो वैल्यू निकालना है वो अब आप लोग सीखोगे। क्या सीखोगे? साइन ए और कॉस ए का। ये हमारा जो क्वेश्चन है, फिर उसके बाद साइन सी है, कॉस सी है। आप समझना जरा बात को। देखो ये ए है, ये साइन ए जो लिखा हुआ है ये थीटा है, यानी साइन ए जो हो गया ये थीटा के जगह पे ए है। और एक कॉन्सेप्ट होता है कि जहां पे एंगल का वैल्यू जो देता है उसके सामने का जो साइड होगा वो परपेंडिकुलर होगा, याद कर लो आप। मतलब ये साइन ए लिख दिया तो ए थीटा के जगह पे क्या लिखा है, ए। एंगल के जगह पे क्या लिखा है, ए। ये थीटा क्या है भाई, एंगल ही तो है। ये साइन ए लिख दिया यानी ए यहां लिखा है तो ए के सामने क्या होगा, परपेंडिकुलर। साइन थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोल, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। तो भाई साइन ए का जो फॉर्मूला होगा वो क्या होगा, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस। परपेंडिकुलर हमारा क्या है, पी अपॉन एच। परपेंडिकुलर कितना है भाई, सेवन, और हाइपोटेनस कितना है, ट्वेंटी फाइव। देखिए साइन ए का वैल्यू हमें पता चल गया। उसके बाद क्या है, cos A. Cos A, A के ठीक सामने क्या होगा, परपेंडिकुलर, ये हो गया बेस, ये हो गया हाइपोटेनस। देखिए एक और कॉन्सेप्ट यहाँ पे नोट कर लीजिए अपने माइंड में, परपेंडिकुलर और बेस ये अपना जगह बदलते रहता है। परपेंडिकुलर कभी बेस बनता है, कभी बेस कभी परपेंडिकुलर बनता है, लेकिन हाइपोटेनस अपना जगह नहीं बदलता है, हाइपोटेनस अपना जगह नहीं बदलता है। तो ये परपेंडिकुलर हो गया सेवन एंड बेस हो गया ट्वेंटी फोर। तो कॉस का फॉर्मूला क्या होता है, sine theta P by H, cos theta B by H, B by H. तो ये देखिए ये परपेंडिकुलर हो गया, बी हमारा ये हुआ बी बाई एच, बी हमारा क्या हो गया twenty four upon hypotenuse twenty five. आपको समझ में आया है क्या मैं बोला हूं कि थीटा के जगह पे ए दिया हुआ है, ए के सामने वाला जो साइड होगा वो परपेंडिकुलर होगा। मतलब आप तो जो फर्स्ट पार्ट में जो वो फॉर्मूला में आप पढ़े थे कि भाई परपेंडिकुलर ये है, बेस ये है, हाइपोटेनस ये है, ऐसा कुछ नहीं है। जो एंगल देगा उसके सामने वाला जो साइड होगा वो परपेंडिकुलर होगा। अगर सी कह देता है ना, सी सी सी, तो ये परपेंडिकुलर होता है, ये बेस होता है और ये हाइपोटेनस। हालांकि वो भी क्वेश्चन है इसमें, देखिए साइन सी कॉस सी, पहले इसे राइट कर लीजिए, उसके बाद वो भी मिल जाएगा। अब हम इसे ये कर देते हैं रब, अब हम सेकंड क्वेश्चन बनाते हैं। सेकंड का फर्स्ट है साइन सी, देखिए सी एंगल ये बता दिया तो ये होगा perpendicular. Sine C, sine theta formula क्या होता है, पी बाई एच, पी हमारा हो गया ट्वेंटी फोर, एच हो गया twenty five, P by H. उसके बाद क्या है कॉस सी, सी यहाँ पे है, एंगल यहाँ पे है, तो यानी कि परपेंडिकुलर ये हो गया, बेस ये हो गया, हाइपोटेनस ये हो गया। Cos C B by H, B by H, B हमारा सेवन होगा और एच हमारा ट्वेंटी फाइव होगा। ये हमारा हो गया आंसर। ये फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट हम लोग बहुत आसानी से बना लिए। अब क्वेश्चन नंबर हम सेकंड बनाएंगे, लेकिन इस वीडियो में नहीं, अगले वीडियो में। आपसे लेते हैं इजाज़त। प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर दीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और अपने फ्रेंड सर्कल में भी थोड़ा शेयर कर दीजिए, क्योंकि सीबीएसई बोर्ड का एग्जाम आने वाला है और बोर्ड के एग्जाम में अपने दोस्तों को हेल्प कीजिए, मेरा हेल्प कीजिए। बाय बाय, फिर हम आएंगे अगले वीडियो में।